हेलो दोस्तों, आज बनाएँगे शादियों वाली मटर पनीर की सब्जी, बिल्कुल हलवाई स्टाइल। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। लेकिन इससे पहले आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ like, subscribe, share ज़रूर करें। हेलो दोस्तों, मैं अंजू स्वागत करती हूँ आपका अपने यूट्यूब चैनल Maa ki rasoi में। अब एक पैन लेंगे, पैन को गैस पे गर्म होने रखेंगे। इसमें डालेंगे दो चम्मच सरसों का तेल। तेल जब अच्छा गर्म हो जाएगा, आठ से दस कलियाँ लहसुन की डालेंगे। दो इंच अदरक के टुकड़े को मोटा मोटा काट के डाल देंगे। ये चार प्याज लिए हैं, इन्हें भी लंबाई में इस तरह काट लिया, इन्हें डाल देंगे। इसे हल्का गुलाबी होने तक भून लेंगे। गैस को हमें यहाँ पे हाई स्पीड पे रखना है। इसे लगभग तीन से चार मिनट के लिए हमें अच्छे से भून लेना है। गैस को तेज रखा था तो प्याज हमारी तीन मिनट में भुन के तैयार हो गई है। अब यहाँ पे चार टमाटर लिए हैं, इन्हें भी इस तरह मोटा मोटा काट लिया है, इन्हें भी इसमें डाल देंगे। इसमें ऊपर से डालेंगे नमक ताकि टमाटर हमारे जल्दी सॉफ्ट हो जाए। अब इन्हें अच्छे से मिक्स करेंगे चलाते हुए। टमाटर को अच्छे नरम होने तक अच्छे से भून लेंगे। टमाटर अच्छे से नरम हो गए हैं। यहाँ पे आठ से दस काजू लेंगे, उन्हें इसमें डाल देंगे। उन्हें भी हमें इसी के साथ हल्का सा भून लेना है। काजू से ये सब्जी बहुत ही रिच बनेगी और इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट भी आता है, तो इन्हें भी इसी के साथ अच्छे से मिक्स करके भून लेंगे। मसाले अच्छे से भुन गए हैं। अब यहाँ पे गैस को बंद करेंगे और इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। ठंडा होने के बाद इसे मिक्सी के जार में डाल के बारीक पीस लेंगे। कढ़ाई को गैस पे गर्म होने रखेंगे। इसमें डालेंगे सरसों का तेल। तेल जब अच्छा गर्म हो जाएगा, इसमें कुछ खड़े मसाले डालेंगे। एक तेज पत्ता लिया है, एक दालचीनी का टुकड़ा लिया है, दो हरी इलायची ली है, एक बड़ी इलायची लिए। इलायचियों को खल्लड़ में डाल के थोड़ा कूट लिया है। साथ में तीन से चार काली मिर्च ली है, आधा चम्मच जीरा लिया है। अब इन्हें अच्छे से चटकने देंगे। इसमें जो हमने मसाला बनाया था इसे बारीक पीस के डाल देंगे। अब इसे हमें अच्छे से भून लेना है। इसे भूनने में हमें लगभग छः से सात मिनट का टाइम लगेगा। इसे लगातार चलाते हुए भूनेंगे। इतने इसमें डालने के लिए मसाले तैयार कर लेते हैं। एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर लिया है, आधा चम्मच हल्दी पाउडर लेंगे, आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर ले रही हूँ, एक चम्मच धनिया पाउडर लेंगे। यहाँ पे अब इन सूखे मसालों को इसमें डाल देंगे। नमक हम पहले ही डाल चुके हैं, अगर आपको नमक कम लगता है तो आप और भी डाल सकते हैं। इन मसालों को इनके साथ अच्छे से मिक्स करके भून लेना है। इसे हमें लगातार चलाते हुए भून लेना है क्योंकि काजू का पेस्ट कढ़ाई के तले से चिपक जाता है। मसाले हमारे भुन गए हैं। इन्हें भूनने में हमें लगभग सात से आठ मिनट का टाइम लगा है। मसाले कढ़ाई के किनारों में तेल छोड़ने लगे हैं। अब इसमें हम दो ग्लास पानी डालेंगे। पानी को डाल के अच्छे से मिक्स करेंगे मसालों में। यहाँ पे हमने 500 ग्राम मटर के दाने लिए हैं। ये उबले हुए मटर के दाने हैं, इन्हें इसमें डाल देंगे। इन्हें डालने के बाद इन्हें अच्छे से मिक्स करेंगे। ये ग्रेवी गाढ़ी लग रही थी तो मैंने आधा ग्लास पानी और डाला है। मटर को अच्छे से मिक्स करने के बाद यहाँ पे हमने 500 ग्राम पनीर लिया है। इसके इस तरह ना छोटे ना बड़े मीडियम साइज के टुकड़े कर लिए। अब इन्हें सब्जी में डाल लेंगे।
इन्हें डालने के बाद इन्हें अच्छे से मिक्स करेंगे। अगर आपको सब्ज़ी ज़्यादा गाढ़ी लगती है तो आप इसमें थोड़ा पानी और ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे हम कसूरी मेथी डालेंगे। इससे पनीर की सब्ज़ी में टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, तो आप ये ज़रूर डालें। तीन से चार हरी मिर्च डाल रही हूँ, बीच में से कट लगा के, जिस तरह हलवाई डालते हैं। अब इसे पाँच मिनट के लिए मीडियम गैस पे ढक के रख देंगे। पाँच मिनट बाद देख लेते हैं। सब्ज़ी हमारी बन गई है। गैस को यहाँ पे बंद कर देंगे। तैयार है हमारी बिल्कुल हलवाई स्टाइल मटर पनीर की सब्ज़ी। तो इसे किसी अलग बर्तन में निकाल लेंगे। आप इसे रोटी, पराठा, पूड़ी, नान किसी के भी साथ खा सकते हैं। सबके साथ ये बहुत अच्छी लगेगी। रेसिपी अच्छी लगे तो like, subscribe, share ज़रूर करें। धन्यवाद।